हेलो बच्चों, और कैसे हो आप? हम पढ़ रहे हैं आपका जो चैप्टर है, धातु एवं अधातु। तो अभी तक हमने धातु एवं अधातु में जो ऑक्सीजन से अभिक्रिया है धातुओं की, उसे पढ़ लिया है कि किस प्रकार से धातुएँ ऑक्सीजन से अभिक्रिया करती हैं। अब हमारा दूसरा नंबर आता है धातुओं की जल से अभिक्रिया। किस प्रकार से धातुएँ जल से अभिक्रिया करती हैं और क्या उत्पाद बनते हैं, आज हम इसको देखेंगे। उसके क्या क्या परिणाम हैं, कौन सी कौन सी धातुएँ कैसे कैसे अभिक्रिया करती हैं। तो धातुएँ जब जल से अभिक्रिया करती हैं, ऐसा डायरेक्ट धातुएँ कोई भी अभिक्रिया नहीं करती कि जैसे कि इस लोहे को डायरेक्ट पानी में डालो तो वो अभिक्रिया नहीं करेगी, एक स्पेशल कंडीशन में ही करती है। लेकिन कुछ धातुएँ ऐसे होती हैं जो जैसे ही पानी के संपर्क में आती हैं वो बहुत तेज़ अभिक्रिया करती हैं और धातु ऑक्साइड और हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। जो हमारी शुरुआत की धातुएँ होती हैं एस ब्लॉक वाली, जो सोडियम है, पोटेशियम है, ये धातुएँ जल से अत्यधिक क्रिया करती हैं और हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। तो जब ये धातुएँ जल से क्रिया करती हैं तो ये पता नहीं चलता कि इस अभिक्रिया में हाइड्रोजन गैस मुक्त हुई है या धातु ऑक्साइड बना है, क्योंकि जैसे ही सोडियम को पानी के संपर्क में लेके आते हैं वो जल जाता है। जलता किस कारण है कि सोडियम बहुत फास्ट रिएक्शन करता है ना जल के साथ, इसलिए वो जल जाता है, पता नहीं चलता एक्चुअल में। सोडियम जब जल से अभिक्रिया करता है तो धातु ऑक्साइड बनाता है। धातु ऑक्साइड क्योंकि जब जल से अभिक्रिया होती है तो ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया होती है। ऊष्मा क्षेपी हमने देखा था शुरुआत की वीडियो में कि ऊष्मा क्षेपी और ऊष्मा शोषी अभिक्रिया किस प्रकार की होती है। तो ऊष्मा क्षेपी अभिक्रिया होगी तो ऊष्मा बाहर निकलेगी, जब ऊष्मा बाहर निकलेगी तो वो जलेगा, कुछ भी होगी। और जब ऊष्मा बाहर निकलेगी और साथ में हमारे कौन सी गैस निकल रही है, हाइड्रोजन गैस, जो ज्वलनशील गैस है, तो बहुत तेज़, बहुत फास्ट रिएक्शन होती है। और जब सोडियम जल से अभिक्रिया करता है तो ऐसा लगता है जैसे सोडियम जल रहा है, लेकिन एक्चुअल में ऐसा नहीं होता है। इसमें धातु ऑक्साइड बनता है, हाइड्रोजन गैस मुक्त होती है, जो ऊष्मा निकलती है उसके साथ जुड़कर ये ऊष्मा को तीव्र कर देती है। तो कभी भी लैब में आप जब एल एस बनाओ, लैसाने सॉल्यूशन, लैसाने विलयन, तो उसमें लैसाने विलयन बनाने के लिए हमें सोडियम की ज़रूरत होती है। तो जब लैब में, प्रयोगशाला में सोडियम मिलता है तो वैसे तो बहुत पीसेज में मिलता है, बहुत छोटा मिलता है, लेकिन कभी भी हम उसको गीले हाथों से टच नहीं करते हैं। एक तो सोडियम हमेशा केरोसिन के डब्बे में रहता है, जैसे ही मॉइस्चर मिलता है उसको, जैसे ही वातावरण की, जो वातावरण में हमारे में मॉइस्चर रहता है ना, जल रहता है ना, जैसे ही वातावरण की वायु के संपर्क में आता है वो जल जाता है, बहुत फास्ट रिएक्शन करता है। और और सोडियम के इस गुण की वजह से कि वो वातावरण में उपस्थित जल से बहुत तीव्र अभिक्रिया करता है, इसलिए उसे केरोसिन में रखते हैं। ठीक है, अब देखते हैं कि किस प्रकार से धातुएँ हमारी जल से अभिक्रिया करती हैं। तो जल के साथ अभिक्रिया करके धातुएँ हाइड्रोजन गैस और धातु ऑक्साइड उत्पन्न करती हैं। ठीक है, ये धातु ऑक्साइड जल में घुलनशील है, जल में घुलकर धातु हाइड्रोक्साइड प्रदान करता है, लेकिन सभी धातुएँ जल के साथ अभिक्रिया नहीं करती हैं। ये तो सिंपल सा है कि अगर सभी धातुएँ जल के साथ अभिक्रिया करती हैं तो हम जो सोना चांदी पहनते हैं वो अभिक्रिया करके कुछ और बन जाते हैं ना। ये तो सिंपल सा है। पोटेशियम एवं सोडियम धा जैसी धातुएँ ठंडे जल के साथ तेज़ी से अभिक्रिया करती हैं। अरे उनको ठंडा गर्म कैसा भी कहीं से भी जल तो मिले, वो तो भयंकर तरीके से अभिक्रिया करती हैं। सोडियम तथा पोटेशियम की अभिक्रिया तेज एवं ऊष्माक्षेपी होती हैं कि उससे उत्सर्जित हाइड्रोजन तत्काल प्रज्वलित हो जाती है। ठीक है, यही सब मैंने आपको अभी बताया है। उत्सर्जित हाइड्रोजन तत्काल प्रज्वलित मतलब जल, प्रज्वलित मतलब जल जाती है। ये रिएक्शन आप देख लो कि किस प्रकार से होती है पोटेशियम की और किस प्रकार से होती है सोडियम की। Two K plus two H two मतलब पोटेशियम की अभिक्रिया जब हमने जल से कराई तो हमें क्या प्राप्त हुआ, के ओ एच और एच टू गैस, इसमें सोडियम हाइड्रोक्साइड और एच टू तो जलते हैं और पता चलता है कि ये सोडियम अभिक्रिया कर रहा है। इसके बाद जैसे ही एस वन एस में आए हम, उसके बाद दूसरा हमारा आता है कैल्शियम वगैरह ग्रुप। तो कैल्शियम अभिक्रिया करता है, आपने देखा वो पीओपी वगैरह होती है, उसमें कैल्शियम होता है ना, तो इसका मतलब ये है कि जब उसमें कैल्शियम है तो कैल्शियम रिएक्शन तो करता होगा, लेकिन किस तरीके से करता है वो देखते हैं। अच्छा, सोडियम का आपने देखा होगा ना कास्टिक सोडा, कास्टिक सोडा जैसे ही उसमें पानी डालते हैं भयंकर तरीके से अभिक्रिया करता है, भयंकर तरीके से बुलबुलों के साथ एकदम बॉयल हो जाता है, उसमें सोडियम है ना। ये सारी प्रॉपर्टी हमने सर पहली पहली वीडियोज़ में देख चुके हैं हम। बाकी आज हम इनके पर्टिकुलर धातु की किस प्रकार से अभिक्रिया करता है इसके बारे में बात कर रहे हैं। तो सोडियम का हमने देख लिया, अब हमारा कैल्शियम का नंबर आता है। सोडियम और पोटेशियम में तो ये था कि वो जल जाती है, हाइड्रोजन जो निकलती है उसमें निकलती है उसके साथ वो जल जाती है। ठीक है, कैल्शियम अभिक्रिया तो करता है लेकिन इसमें ऊष्मा नहीं, ऊष्मा जो निकलती है वो जलता नहीं है कुछ भी। एक तो इसमें ऊष्मा भी कम निकलती है, ज़्यादा नहीं निकलती, और ये प्रज्वलित भी नहीं होती। ठीक है, तो जल के साथ कैल्शियम की अभिक्रिया थोड़ी धीमी होती है या उत्सर्जित ऊष्मा हाइड्रोजन के प्रज्वलित होने के लिए पर्याप्त नहीं होती। ठीक है, ऊर्जा तो निकलती निकलती है लेकिन हाइड्रोजन नहीं जल सकता, इसमें बस इतनी निकलती है कि बस निकल रही है। आप जब सॉल्यूशन देखोगे तो वो आपको हल्का सा गर्म दिखेगा, ये नहीं है कि वो आप ये कहोगे यार जल जाएंगे।
इस तरह की कंडीशन नहीं आएगी, क्योंकि उपरोक्त अभिक्रिया में उत्पन्न हाइड्रोजन गैस के बुलबुले कैल्शियम धातु की सतह पर चिपक जाते हैं, अतः कैल्शियम तैरना प्रारंभ कर देता है। ये है इस अभिक्रिया में हाइड्रोजन गैस निकलती है, अगर हाइड्रोजन को ऊष्मा मिलती है तो वो जल जाती है, अगर उसे ऊष्मा नहीं मिल रही है तो वो हमारे कैल्शियम से ही चिपक जाएगी और उसको जो सॉल्यूशन है उसका वाटर को हमने जब कैल्शियम में जब वाटर डाला है तो वाटर के ऊपर कैल्शियम तैरने लग जाएगा, ठीक है। और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड तो बन ही जाएगा, वो एक सॉल्यूशन तो बनेगा, लेकिन उसमें हाइड्रोजन उससे चिपक जाएगी और जल को अलग कर देगा और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के विलयन को, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के एक्वस विलयन को अलग कर देगा, ठीक है। ये हमारे कैल्शियम की अभिक्रियाएँ हैं। इसके बाद हमारा नंबर आता है मैग्नीशियम। कि मैग्नीशियम भी तो है कि वो किससे अभिक्रिया करती है, तो मैग्नीशियम शीतल जल के ठंडे जल, शीतल मतलब ठंडा, शीतल जल के साथ अब कोई ये मत समझ लेना किसी का नाम ले रही हूँ मैं, किसी का नाम नहीं, आपके एन सी ई आर टी का स्क्रीनशॉट है जो मैंने लगाया है। मैग्नीशियम शीतल जल के साथ अभिक्रिया नहीं करता है, ठीक है, परंतु गर्म जल के साथ करता है, ठीक है। अभी तक जो सोडियम पोटेशियम था उनको कैसा भी मिले भयंकर अभिक्रिया कर रहे। कैल्शियम ने ये कहा कि चलो हमें तो पानी दे दो, थोड़ी सी अभिक्रिया हम कर लेंगे। मैग्नीशियम बोला भाई मैं नहीं करूँगा ठंडे से, मुझे तो थोड़ा सा गर्म चाहिए, मैं तो उसी से करूँगा, ठीक है भाई। हमने कहा चलो मैग्नीशियम की भी बात मानते हैं, इसको गर्म चाहिए इसको गर्म देते हैं। तो मैग्नीशियम ने गर्म जल लिया और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और उसने एच टू हाइड्रोजन गैस निकाली। क्योंकि हाइड्रोजन गैस है वो बुलबुलों के रूप में धातु के साथ चिपक जाती है, बुलबुलों के रूप में तो निकलेगी ना सॉल्यूशन में बुलबुले, तो वो धातु से मतलब मैग्नीशियम से चिपक जाएगी और उसको फिर से पानी में तैरने के लिए तैयार कर देगी और मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है वो सॉल्यूशन में तैरने लग जाएगा। सेम जैसी है हमारी कैल्शियम की रिएक्शन थी, सेम रिएक्शन हमारी मैग्नीशियम की होगी। इस मैग्नीशियम की रिएक्शन को आप लिखकर कमेंट बॉक्स में बताएंगे किस तरीके से होती है। एल्यूमिनियम, आयरन, जिंक जैसी धातुएं ना तो शीतल जल के साथ ना ही गर्म जल के साथ अभिक्रिया करती हैं, लेकिन भाप के साथ अभिक्रिया करके धातु ऑक्साइड तथा हाइड्रोजन प्रदान करते हैं, ठीक है। हमने पानी की कितनी अवस्थाएं देख ली, सोडियम कैसा ठंडा पानी, ठीक है, सोडियम पोटेशियम। मैग्नीशियम ने कहा मैं गर्म जल लूँगा, ठीक है। अब नंबर आता है गर्म के बाद कि एल्यूमिनियम, आयरन, जिंक जैसी धातुओं ने क्या कहा कि हम ना ठंडे से ना गर्म से, हम तो पदार्थ की तीसरी अवस्था कौन सी, वाष्प। मतलब वाष्प तो वही होती है ना, गर्म पानी को जब गर्म करते हैं उसमें से जो भाप निकलती है हम उससे अभिक्रिया करेंगे। उससे अभिक्रिया होती है क्योंकि जो भाप होती है वो भी एच टू होता है, जली तोड़ के ऊपर जाता है, तो उससे अभिक्रिया होती है तो A L two O three बनता है हमारा और हाइड्रोजन गैस निकलती है। इसमें हमारा F E two, F E three O four बनता है और हमारा इसमें भी हाइड्रोजन गैस निकलती है, ठीक है। ये हमारे एल्यूमिनियम और आयरन की अभिक्रिया है, ठीक है? इसके बाद है लेड, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड जैसी धातुएँ। ये तो आप देख चुके हैं, ना सोना अभिक्रिया करता है, ना चांदी अभिक्रिया करती है, लेड भी नहीं करता, कॉपर भी नहीं करता। तांबे के बर्तनों में आपने देखा होगा पानी रखते हैं, कोई दिक्कत नहीं आती, पीने के लिए पानी हम तांबे के बर्तनों में रखते हैं। तो ये धातुएँ जल के साथ कैसे भी अभिक्रिया, ना गर्म से, ना ठंडे से, ना भाप से, ठीक है, कैसे भी अभिक्रिया नहीं करती। तो ये हमारा जल से अभिक्रिया हुआ कि किस प्रकार से धातुएँ ठंडे से, गर्म से और भाप से अभिक्रिया करती हैं। अब हमारा नंबर आता है अगला कि धातुओं की अम्लों से अभिक्रिया। धातुओं की अम्लों से अभिक्रिया हमने पहले वीडियोस में देख लिया है, अम्ल क्षार लवण वाले में धातु अम्लों से अभिक्रिया करने पर धातु क्या बनाते हैं, धातु लवण बनाते हैं ना, आपको याद है ना, मैं आपसे ही पूछ रही हूँ, मुझे तो याद है क्या है, धातु लवण बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं, ठीक है, लवण बनते हैं और हाइड्रोजन गैस मुक्त, धातु अम्ल के साथ अभिक्रिया करके यही लवण बनते हैं और हाइड्रोजन एच टू गैस मुक्त होती है। हमने इतनी सारी रिएक्शन देखी थी एच सी एल की और H two S O four की रिएक्शन देखी थी, लेकिन इसमें जो हाइड्रोजन गैस नहीं निकालता और फिर भी अभिक्रिया करता है उस अम्ल के बारे में हम चर्चा करेंगे। इससे पहले अम्ल जो जिनमें हाइड्रोजन गैस भी निकलती है और लवण बनता है उसके बारे में चर्चा हुई थी H C L H two S O four की। आज हम अभिक्रिया के बारे में चर्चा करेंगे, कौन सा है, नाइट्रिक अम्ल। नाइट्रिक अम्ल के बारे में हम पढ़ेंगे कि जब धातुएँ नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करती हैं तो हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित नहीं होती। इसका कारण क्या है, जो हाइड्रोजन गैस है वो उत्सर्जित नहीं होती, तो इसका कारण है कि जब हाइड्रोजन गैस, जब एच एन ओ थ्री है वो अभिक्रिया करता है धातुओं के साथ, तो उसमें जो हाइड्रोजन गैस निकलती है वो पहले से ही इतना ज़्यादा जो एच एन ओ थ्री है वो प्रबल ऑक्सीकारक है। प्रबल ऑक्सीकारक होने की वजह से, ऑक्सीकारक है मतलब जिस जिसका खुद अपचयन होता है, प्रबल ऑक्सीकारक होने की वजह से वो एच टू होता है, एच टू गैस जो निकलती है उसको उसको ऑक्सीकृत कर देता है। ऑक्सीकृत करेगा मतलब उससे जल जोड़ देगा, ऑक्सीजन की अभिक्रिया हुई है, ऑक्सीजन का जोड़ना हुआ ऑक्सीकृत कर देगा, ठीक है ना, ऑक्सीकरण अभिक्रिया होती है, तो एच टू को ऑक्सीकृत कर देता है तो उससे जल का अणु बन जाता है और स्वयं नाइट्रोजन के किसी ऑक्साइड में अपचयित हो जाता है, ठीक है। मैग्नीशियम, मैग्नीज अतितनु एच एन ओ थ्री के साथ अभिक्रिया करके एच टू एस उत्सर्जित करते हैं। अतितनु मतलब जिसमें बहुत कम मात्रा एच एन ओ थ्री की हो और पानी ज़्यादा हो, उस कंडीशन में इसको हम रीड रीड करते हैं कि किस तरीके से कि जब धातु नाइट्रिक अम्ल के साथ अभिक्रिया करती हैं तब हाइड्रोजन गैस उत्सर्जित नहीं होती।
क्योंकि एच एन ओ थ्री है वो प्रबल ऑक्सीकारक है जो उत्पन्न एच टू तथा ऑक्सीकृत ऑक्सीकारक है जो उत्पन्न एच टू को ऑक्सीकृत करके जल में परिवर्तित कर देता है एवं स्वयं नाइट्रोजन के किसी oxide N two O, N O, N O two में अपचयित हो जाता है। लेकिन इसमें भी अपवाद रहे कि मैग्नीशियम और मैग्नीज एम जी और एम एन अति तनु एच एन ओ थ्री के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं। उस कंडीशन में क्या है कि इसके ज़्यादा सांद्र में तो ये है कि वो ऑक्सीकारक ज़्यादा होगा, लेकिन जैसे तनु होंगे तो उसके गुण थोड़े से डिफरेंट हो जाएंगे, उस वजह से हाइड्रोजन गैस मुक्त कर देगा। इसके बाद है आपका एक्वारेजिया। ये मैंने सभी इसमें आपके एन सी ई आर टी के चैप्टर्स के ही स्क्रीनशॉट्स लगाए हैं, तो ये आप इनमें से कुछ भी स्किप करने का मत सोचिएगा कि हम इसको नहीं पढ़ेंगे, सभी आपका इम्पोर्टेंट है, ठीक है। एक्वारेजिया जो बच्चे सोने के, सोना मतलब सोने का काम देखते होंगे, जिनके यहाँ होता होगा, उनको पता होगा कि सोने को किस प्रकार से गलाया जाता है। तो जो सोना गला गलाते हैं हम सोने को पिघलाते, पिघलाना तो मतलब अलग है, गलाना किसी केमिकल के माध्यम से सोने को गलाना। तो जिस सोने के गलाने में जो मटेरियल यूज होता है, जो केमिकल यूज होता है, उसे एक्वारेजिया कहते हैं। और एक्वारेजिया होता क्या है इसे देखते हैं। एक्वारेजिया रॉयल जेल का लैटिन शब्द है, ठीक है। तीन अनुपात एक के अनुपात में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मतलब एच सी एल एवं सांद्र नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री का ताज़ा मिश्रण। ताज़ा मतलब बनाते हैं, ऐसा नहीं है कि बना के रख दिया, नहीं, हमने अभी एच सी एल लिया है, अभी हमने एच एन ओ थ्री लिया है और दोनों को साथ में मिलाया है और उसका मिश्रण, ताज़ा मिश्रण बनाया है। जो ताज़ा मिश्रण होता है वो हमारा एक्वारेजिया होता है, रॉयल जेल का एक्वारेजिया रॉयल जेल का लेटिन शब्द जो भी। यह गोल्ड को गला सकता है, गोल्ड को गलाने के लिए हम इसका यूज लेते हैं, जबकि दोनों में से किसी अम्ल में अकेले यह क्षमता नहीं होती है। ये तो हम देख चुके हैं कि सोना किसी की भी उसके साथ अभिक्रिया नहीं करता ना, अम्ल के साथ ना चांदी करती है, लेकिन जैसे ही दोनों मिलते हैं तो उसके बाद ये अभिक्रिया कर लेते हैं। एक्वारेजिया भभकता द्रव होने के साथ प्रबल संक्षारक है। यह उन अभिकर्मों अभिकर्मकों में से एक है जो गोल्ड एवं प्लेटिनम को गलाने में समर्थ होता है, ठीक है। ये मुझे इम्पोर्टेंट लगा इसलिए मैंने इसको आपके इसमें ऐड कर दिया है। बाकी इसमें इस चैप्टर में आपको देख लेना अभी तक कि कौन से कौन से रह गए हैं। अभिक्रियाएं तो मैं करा रही हूँ, जो भी आपकी अभिक्रियाएं इसकी हैं धातुओं की। एक इसके बाद हमारा लास्ट है अभिक्रिया जो, उसको मैं नहीं ऐड कर रही क्योंकि ये अभिक्रिया हम पूरी अच्छे तरीके से पढ़ चुके हैं। विस्थापन अभिक्रियाएं हमने की थी जो धातुओं की ये धात्विक धात्विक लवणों से अभिक्रिया, धात्विक लवणों से अभिक्रिया विस्थापन अभिक्रियाएँ होती हैं। आपने देखा होगा सी यू एस ओ फोर की जब हम क्रिया जिंक से कराते हैं तो सी यू को जिंक रिप्लेस कर देता है और Z N S O four बनता है और सी you solution में अलग प्राप्त होता है। वही अभिक्रियाएँ होती हैं जो धात्विक लवणों से धातु हैं, जो धात्विक लवणों से अभिक्रिया करते हैं, उन्हीं को हम विस्थापन अभिक्रियाएँ कहते हैं। ये सक्रियता श्रेणी के अनुसार होती हैं। यही तो था कि सक्रियता श्रेणी किस प्रकार से जो तत्व हाइड्रोजन से ऊपर आएँगे वो हाइड्रोजन को रिप्लेस करेंगे, जो हाइड्रोजन से नीचे आएँगे वो हाइड्रोजन को रिप्लेस नहीं करेंगे। तो जो धात्विक लवण है वो वह सक्रियता श्रेणी के अनुसार अभिक्रिया करते हैं। जो तत्व एक तत्व से नीचे आएगा, ऊपर वाला तत्व नीचे वाले तत्व को रिप्लेस कर देगा, और जो तत्व ऊपर वाले तत्व से नीचे आएगा वो उसको रिप्लेस नहीं करेगा, मतलब सॉल्यूशन में कोई भी रिएक्शन नहीं होगी। Z N S O four के सॉल्यूशन में अगर हम सी यू डालेंगे तो कोई रिएक्शन नहीं होगी, क्योंकि ऑलरेडी जेड एन अपनी सही कंडीशन में बैठा हुआ है। समझ गए? तो इसके लिए आपको, इस अभिक्रिया के लिए आपको विस्थापन अभिक्रिया वाले वीडियो को फिर से देखना होगा, और विस्थापन अभिक्रियाएँ और ये धातु के लवणों से अभिक्रियाएँ वही टॉपिक है, ठीक है। आज के लिए इतना ही। इससे आगे हम धातुओं की अधातुओं से अभिक्रियाएँ करेंगे और उसके बाद हम धातुओं की जो किस प्रकार से हम उनका शोधन करते हैं उसके बाद देखेंगे। धन्यवाद।